Welcome to EDUCATIONAL INSIGHT. दोस्तों, पंचायती राज विभाग की यह योजना है जन योजना अभियान। जी हाँ दोस्तों, 2 अक्टूबर 2021 से आने वाले वर्ष 2022 जनवरी तक ये योजना दोस्तों चलेगी और ये पंचायती राज विभाग की योजना है। इसमें खास बात दोस्तों ये है कि परिषदीय जो विद्यालय हैं वहाँ पे विद्यालय प्रबंध समिति की बैठक मासिक होती है। प्रत्येक माह पहले बुधवार को ये बैठक होती है। जो अभिभावक हैं उन्हीं में से विद्यालय प्रबंध समिति के सदस्य होते हैं, अध्यक्ष होते हैं, उपाध्यक्ष होते हैं। हेड टीचर की अध्यक्षता में ये बैठक होती है। उसमें विद्यालय विकास का पूरा का पूरा खाका तैयार होता है। वैसे तो विद्यालय का जो विकास है वो विद्यालय प्रबंध समिति में जो कंपोजिट ग्रांट आती है उसके विभिन्न मद हैं, उसमें पैसा आता है और छोटे जो कुछ कार्य हैं उसको हेड टीचर उसी कंपोजिट निधि से ही कर लेता है। लेकिन दोस्तों, दिव्यांग शौचालय का निर्माण हुआ, अतिरिक्त कक्ष का निर्माण हुआ, विद्यालय में चहार दीवारी हुई, या विद्यालय में और भी जो बच्चों के समग्र विकास के निमित्त किचन शेड वगैरह है, उसके लिए धन की नितांत आवश्यकता होती है। तो पंचायती राज विभाग, अब सरकार ने पंचायती राज विभाग को ये निर्देशित कर दिया गया है कि विद्यालय विकास की जो योजना हेड टीचर की अध्यक्षता में विद्यालय प्रबंध समिति की बैठक में निर्मित हो, उसको बिल्कुल शामिल किया जाए ताकि पंचायती राज विभाग को हम पैसा दे सकें, फंड्स दे सकें। तो आज की वीडियो में हम पूरी की पूरी बातें करेंगे कि सरकार की ये जो पहल है वो किस रूप में है, कैसा पत्र दोस्तों जारी हुआ है और कौन सी बात यहाँ पे मुख्यतः दोस्तों कही जा रही है। ये पत्र जो दोस्तों देख रहे हैं आप, इसके प्रेषक शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ हैं। आप दोस्तों देख सकते हैं, सेवा में जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश को यह पत्र प्रेषित हो रहा है। विषय पंचायती राज विभाग द्वारा संचालित जन योजना अभियान दिनांक 2 अक्टूबर 21 से 31 जनवरी 2022 के अंतर्गत ग्राम पंचायत विकास योजना जीपीडीपी में विद्यालय विकास योजना के प्रस्ताव सम्मिलित कराए जाने के संबंध में 2 नवंबर 2021 का ये पत्र है।
अब पत्र के जो मुख्य बातें हैं उस पर गौर फरमाते हैं। महोदय, कृपया पंचायती राज विभाग द्वारा वित्तीय वर्ष 2022-23 हेतु प्राथमिकता में की जाने वाली गतिविधियों का अवलोकन करें, जिसके अंतर्गत जन योजना अभियान दिनांक 2 अक्टूबर 21 से 31 जनवरी 2022 तक संचालित की जाएगी, जिसमें ग्राम पंचायत विकास योजना जीपीडीपी सबकी योजना सबका विकास की कार्य योजना तैयार की जाएगी। उक्त के संबंध में आपको निर्देशित किया जाता है कि संलग्न पत्र में पृष्ठ संख्या 10 एवं 12 का बेसिक शिक्षा विभाग हेतु कार्रवाई के बिंदु निम्न हैं। अब बेसिक शिक्षा विभाग से आपको मतलब है, उसकी कार्रवाई के बिंदु यहाँ पे फोकस किया जा रहा है, मुख्य रूप से क्या है। यहाँ दोस्तों बात हो रही कि एसएमसी द्वारा विद्यालय विकास हेतु तैयार की जाने वाली योजना को ग्राम पंचायत विकास योजना जीपीडीपी में अनिवार्य रूप से सम्मिलित कराया जाए, जिससे विद्यालय में आधारभूत सुविधाओं के विकास हेतु, यहाँ पे बात ही यही हो रही कि जो आधारभूत सुविधाएँ हैं विद्यालय में, उसके विकास हेतु धनराशि पंचायती राज विभाग के माध्यम से विद्यालय को प्राप्त हो सके। उक्त के संबंध में बेसिक शिक्षा से संबंधित बिंदु पर अपने स्तर से एसएमसी द्वारा विद्यालय विकास हेतु तैयार की जाने वाली योजना को ग्राम पंचायत विकास योजना जीपीडीपी में अनिवार्य रूप से सम्मिलित कराने हेतु सभी संबंधित को निर्देशित करें तथा कृत कार्रवाई से इस कार्यालय को भी अवगत कराना सुनिश्चित करें, जिससे विद्यालय में विकास योजनाओं हेतु धनराशि पंचायती राज विभाग से प्राप्त हो सके। ये दोस्तों बात हो रही भवदी गणेश कुमार जी हैं, संयुक्त शिक्षा निदेशक बेसिक कृत्य शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ, महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ को यह पत्र प्रेषित हुआ है। इसके अलावा संयुक्त सचिव बेसिक शिक्षा अनुभाग दो उत्तर प्रदेश शासन को भी प्रेषित हुआ है। समस्त मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश को भी ये पत्र प्रेषित हुआ है। अब जन योजना अभियान, जिसका समय दोस्तों 2 अक्टूबर 2021 से 31 जनवरी 2022, ग्राम पंचायत विकास योजना जीपीडीपी सबकी योजना सबका विकास। इसमें जो विशेष बात है दोस्तों, ये कृपया पृष्ठ संख्या 10 एवं 12 पर बेसिक शिक्षा विभाग हेतु कार्यवाही के बिंदु अंकित हैं। समस्त बीएसए को परिपत्र में परिपत्र भेजें कि एसएमसी द्वारा विद्यालय विकास हेतु तैयार की जाने वाली योजना को ग्राम पंचायत विकास योजना जीडीपी पी डीपी में अनिवार्य रूप से सम्मिलित कराएँ, जिससे विद्यालय विकास योजनाओं हेतु धनराशि को पंचायती विभाग से प्राप्त हो सके।
श्री चंद्रभान जी ने मार्क किया है। लोगों की आवाज़ को भगवान की आवाज़ कहा जा सकता है। महात्मा गांधी के अनुसार दोस्तों ये विचार है। और अब इसमें हेडमास्टर की ज़िम्मेदारी दोस्तों बड़ी हो जाती है। जो हेड टीचर हैं, विद्यालय प्रबंध समिति की बैठक करेंगे, जो विद्यालय के विकास के लिए योजना बनाएँगे, उसमें हेड टीचर का भी सिग्नेचर होगा, प्रबंध समिति के अध्यक्ष का भी होगा, उपाध्यक्ष का होगा, समस्त सदस्यों का होगा। जो भी निर्माण कार्य, जो भी आधारभूत बातें विद्यालय के समग्र विकास के लिए आप करना चाहते हैं, उसका खाका तैयार करके उसको ग्राम प्रधान के माध्यम से, प्रधान जी और जो सेक्रेटरी हैं उनके माध्यम से आप बिल्कुल इसको, ये जो योजना है जीडी डीपी योजना में इस, इसको शामिल करा लें। यहाँ यही बात हो रही है। पंचायती राज के मूलभूत कुछ यहाँ पे आंकड़े दोस्तों दिए गए हैं। उत्तर प्रदेश के संदर्भ में बात हो रही है। पचहत्तर जिलों में जिला पंचायत सदस्य तीन हज़ार इक्यावन है। आठ सौ छब्बीस क्षेत्र पंचायत जो सदस्य हैं, क्षेत्र है, उसमें पचहत्तर आठ सौ पचपन क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं। और ग्राम पंचायतों की संख्या अट्ठावन हज़ार एक सौ नवासी है, तो वहाँ सात लाख इकतीस हज़ार आठ सौ ग्यारह ग्राम पंचायत सदस्य हैं। ये जनसंख्या 2011 के अनुसार है। कुल जनसंख्या उन्नीस दशमलव नौ आठ करोड़ है। ग्रामीण जनसंख्या पंद्रह दशमलव आठ ज़ीरो करोड़ है। ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत seventy nine point one one है उत्तर प्रदेश में। अनुसूचित जाति जनसंख्या का प्रतिशत बीस दशमलव छः नौ परसेंट है। और पाँच हज़ार से नीचे जो आबादी है वो तिरपन हज़ार नौ सौ बहत्तर ऐसे गांव की, और पाँच हज़ार एक से दस हज़ार के बीच में आबादी जो है छत्तीस सौ पैंसठ गांव की, और दस हज़ार से अधिक आबादी पाँच सौ बावन गांव की है, और औसत ग्रामीण यहाँ जनसंख्या दो हज़ार सात सौ पंद्रह है। ये दोस्तों मोटा मोटी बातें हुई। और जीपीडीपी योजना है, आप जान रहे हैं। यहाँ मेन फोकस यही है कि विद्यालय प्रबंध समिति के से जो बैठक हो उसको जीडीपीडी योजना में शामिल किया जाए। अब आप देख सकते हैं वही बातें हैं। ग्राम पंचायत स्तर पर गत वर्ष मिशन अंत्योदय अंतर्गत एकत्रित ग्राम पंचायत की संरचनात्मक, आर्थिक एवं मानव विकास के सूचकांकों के आधार पर क्रिटिकल गैप का आकलन कर आवश्यक सुझावों आवश्यकताओं को वार्षिक कार्य योजना का भाग बनाते हुए ग्राम सभा में अनुमोदन प्राप्त किया जाएगा। क्षेत्र एवं जिला पंचायत स्तर पर क्षेत्र एवं जिला पंचायत पंचायतों के परियोजना अंतर्गत प्रस्ताव निर्धारित प्रपत्र में तैयार किए जाएंगे। क्षेत्र पंचायत की कार्य योजना हेतु गतिविधियों का चयन ग्राम पंचायतों की कार्य योजना के आधार पर तथा जिला पंचायत कार्य योजना हेतु गतिविधियों का चयन क्षेत्र पंचायतों की कार्य योजना के आधार पर दोस्तों होगा। अब जन योजना अभियान 2021-22 का जो प्राथमिकता है, विकासात्मक आवश्यकताओं पर केंद्रित योजना, दो से अधिक ग्राम पंचायतों, क्षेत्र पंचायतों को लाभ पहुँचाने वाले कार्य, सामुदायिक योजना को कार्य योजना का अनिवार्य हिस्सा बनाना, स्त्री पुरुष समानता के प्रति जिम्मेदार योजना, सतत विकास लक्ष्यों, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का स्थानीयकरण करना, स्वच्छता, जल आपूर्ति, खेल के मैदान, पार्क आदि बुनियादी सेवाओं पर जोर, जिला तथा क्षेत्र पंचायतों को सौंपे हुए बुनियादी ढांचे का विकास और रखरखाव। दोस्तों यहाँ पे जो पिछला आंकड़ा है वो पूरा है। शिक्षा पे आप देख सकते हैं जीपीडीपी योजना अंतर्गत सेक्टरवार गतिविधियाँ, गतिविधियों की संख्या एक लाख सैंतीस हज़ार छः सौ अट्ठारह है, परसेंटेज सिक्स पॉइंट वन फोर। यहाँ पे आप शिक्षा की बातें दोस्तों देख सकते हैं। आगे चलते हैं, जो शैक्षिक बातें हैं उसको हम कवर करते हैं। ऑपरेशन कायाकल्प, तिरासी हजार छाछठ प्राथमिक माध्यमिक विद्यालयों में ऑपरेशन कायाकल्प इस योजना के अंतर्गत दोस्तों चलाया गया। ग्राम प्रधानों का दोस्तों ऑनलाइन ट्रेनिंग हुआ। कोविड में महिला कर्मी किस तरीके से गांव में दोस्तों उन्होंने अपनी सेवा भाव दिया और पंचायत भवन का किस रूप में निर्माण हुआ, इसी योजना के तहत ऑपरेशन कायाकल्प में विद्यालयों का कायाकल्प हुआ। ग्राम प्रधानों का परिचयात्मक प्रशिक्षण भी हुआ और गत वर्ष में अभियान की सीख भी यहाँ पे दोस्तों दी गई है। और अब 22-23 हेतु प्राथमिकता में की जाने वाली गतिविधियां दोस्तों हैं। शिक्षा के क्षेत्र में जो महत्वपूर्ण बात है, विद्यालय प्रबंध समिति की कार्य योजना को जीपीडीपी में शामिल किया जाना और ये अंतर विभागीय समन्वय से दोस्तों होगा। जो सारी बातें यहाँ पे कही जा रही हैं। शिक्षा विभाग यानी विद्यालय प्रबंध समिति एसएमसी की कार्य योजना का जीपीडीपी में सम्मिलित किया जाना, ये महत्वपूर्ण बात है। इसी के तहत दोस्तों पैसा पंचायती विभाग को मिलेगा और विद्यालयों का समग्र विकास होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। यदि अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Prakash Dubey signing off.